नमस्ते दोस्तों, आज मैं आपके साथ homemade chyawanprash की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जो आज हम घर पर ही बनाएँगे और बिल्कुल बाज़ार जैसी स्वाद। अगर एक बार आप बनाकर किन्हीं को बताए हुए आप chyawanprash टेस्ट करने के लिए देंगे तो कोई पकड़ ही नहीं पाएँगे कि ये chyawanprash आपने घर पे बनाया है। तो यहाँ पर मैंने एक के जी आंवला लिया है। इन आंवलों को आप चेक कर लें कि अगर कोई सड़ा गला नहीं, अगर इस तरह से हल्का सा भी दाग अगर आपके आंवले में हो उसे साइड कर लें। कोशिश करें ख़रीदने टाइम ही सही आंवला आप चुन कर लाएँ। तो यहाँ पर मैंने आंवले को धोकर इसे साइड करके रख लिया है। अब मैं एक प्रेशर कुकर लूँगी, गैस का फ्लेम ऑन करूँगी और इसमें हम तकरीबन आधा कप पानी हम डालेंगे और इसमें हम सारे आंवलों को डाल देंगे। इसमें हमें ज़्यादा पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। प्रेशर कुकर का ढक्कन लगाकर इसे हमें दो से तीन सीटी आने तक पका लेना है। तो यहाँ पर जब तक हमारी आंवला पक रही है, जब तक हम यहाँ पर कुछ मसाले हैं जिसे हम पीस लेते हैं। तो चलिए देख लेते हैं कितने कितना मसाला हमें इन chyawanprash में डालना है। तो यहाँ पर मैंने एक के जी के हिसाब से सारे मसाले बता रही हूँ। यहाँ पर मैं छोटी इलायची सात ग्राम लिया है, बड़ी इलायची सात ग्राम, पीपर सात ग्राम, तेज पत्ता हमने इसे भी हमने सात ग्राम ही लिया है, लौंग सात ग्राम, दालचीनी सात ग्राम और यहाँ पर मैं बंसलोचन ली हूँ जिसे हम पंद्रह ग्राम लेंगे। आप देख सकते हैं इस तरह से वंशलोचन मिलता है। जो पंसारी की दुकान होती है वहाँ पे आप जाइएगा तो वो वहाँ पर बोलिएगा तो वो आपको इस तरह का वंशलोचन देगा। उसका पाउडर लेने की जगह पर आप इस तरह से साबुत वंशलोचन ही लीजिए। तो यहाँ पर जितनी भी मसाले हैं पहले हम उसे हम मिक्सी के जार में डाल के इसे हम अच्छे से पीस लेंगे। वंशलोचन हम इसके बाद डालेंगे। यहाँ पर जो तेज़पत्ता है उसे मैं थोड़ी सी तोड़ लेती हूँ जिससे कि इन सारे मसालों के साथ ये तेज़पत्ता अच्छे से पीस जाएगी। तो चलिए पहले पीस लेते हैं। देख सकते हैं इस तरह से हमने इसे पीस लिया है। तो ये सारी मसाले हैं जिसे हम अच्छे से छान लेंगे। छानने के बाद अगर इसमें थोड़ा मोटा पार्ट बच जाएगा उसे फिर से हम मिक्सी में डाल के इसे पीस लेंगे। तो देख सकते हैं इतनी सारी जो मोटे इसका जो पार्ट बच गया है उसे फिर से हम मिक्सी के जार में डालेंगे और फिर से हम पीस लेंगे। आप चाहें तो इन मसालों को एक दिन की धूप लगा के इसे पीसेंगे तो सूखने के बाद मसाले आसानी से पीस पाएँगे। तो देख सकते हैं मैंने दूसरी बार भी इस तरह से पीस के इसे छान लिया है। आप चाहें तो इसे फिर से पीसें, नहीं तो इन मसाले को आप सब्जी में डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैं बंसलोचन को भी पीस लूँगी। इसे पीसने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता, बस आसानी से पीस जाता है। इसे भी हम छान लेंगे। छानने के बाद इसमें कोई वैसा पार्ट तो बचता नहीं है, लेकिन फिर भी इसे हम छान लेंगे। देख सकते हैं तो यहाँ पर हमारे सारे मसाले पिस चुके हैं। तो चलिए इधर हम प्रेशर कुकर की तरफ चलते हैं। प्रेशर जब प्रेशर कुकर में अच्छे से निकल जाए तब इसे हम खोल लेंगे। देख सकते हैं हमारे में जो आंवला है वो अच्छे से पक चुके हैं। अब इसे हम एक बर्तन में निकाल लेंगे। हमें इस आंवले को थोड़ी देर के लिए ठंडा कर लेना है। उसके बाद इन आंवला से हमें बीज को निकाल लेना है। जब हल्का गर्म रहे तभी ये प्रोसेस करना है, क्योंकि आंवला जैसे ही ठंडा होते हैं तो वो थोड़ी सी सख्त होने लगते हैं। तो यहाँ पर मैंने आंवले का सारा बीज निकाल लिया है। अब यहाँ पर मैं पोटैटो मैशर की हेल्प से इसे मैश कर लूँगी। आप चाहें तो हल्का गर्म रहे तो हाथ से भी मैश कर सकते हैं, नहीं तो आप गिलास वगैरह है उससे भी इस तरह से दबा दबा कर इसे मैश कर लें। यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह से हमने इसे स्मूथ पेस्ट बना के तैयार कर लिया है। अब इस आंवले को पेस्ट को हम साइड कर लेते हैं और यहाँ पर हम एक कढ़ाई लेंगे, गैस का फ्लेम ऑन करेंगे, कढ़ाई को हम गर्म कर लेंगे। अब हमारी कढ़ाई गर्म हो चुकी है, तब इसमें हम दो से तीन चम्मच देसी घी डालेंगे और घी को हम अच्छे से मेल्ट होने देंगे। जैसे ही हमारा जो घी है अच्छे से गर्म हो जाएगा तो हम इसमें हम आंवला का पेस्ट डाल देंगे और पेस्ट को भूनने के लिए हमें इसका गैस का फ्लेम हाई टू मीडियम रखेंगे और इसे हम कंटिन्यू चलाते रहेंगे। अब थोड़ी देर के लिए भी इस आंवले को पेस्ट को ना छोड़ें, नहीं तो आंवला का जो पेस्ट है तले में जाके चिपक सकता है। इसे हमें जब तक भूनना है जब तक कि इसका जो आंवले का पानी है वो सूख ना जाए। वो जब पूरी तरह से अगर सूख जाएगा तो देख सकते हैं इस तरह से इकट्ठा होने लगेगा और कढ़ाई का तला आंवले का पेस्ट छोड़ने लगेगा। तो समझ जाए कि आपकी जो आंवले की भुनाई है अच्छे से हो गई है। आंवले का पेस्ट को जितने अच्छे से भुनाई करेंगे जो आपका chyawanprash है उसका सेल्फ लाइफ ज़्यादा होगा। तो यहाँ पर हमारे जो आंवला का पेस्ट है अच्छे से भुन चुका है। तो यहाँ पर हमने एक के जी आंवला का यूज किया है। तो यहाँ पर हम एक के जी और ढाई सौ ग्राम यानी सवा के जी गुड़ डालेंगे। गुड़ हमने छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। अगर आपके पास गुड़ का जो टुकड़ा बड़ा बड़ा है तो कोशिश करें उसे छोटे छोटे टुकड़ों में काट के ही यूज करें। इस टाइम पर हम गैस का फ्लेम लो करेंगे और हम गुड़ को मेल्ट होने के लिए छोड़ देंगे। बीच बीच में हम इसे चलाते रहेंगे। जो देख सकते हैं गुड़ हमारा तकरीबन मेल्ट हो चुका है। अभी भी छोटे छोटे टुकड़े हैं तो उसे भी हम मेल्ट कर लेंगे। इस प्रोसेस को करने में तकरीबन आपको सात से आठ मिनट या तो दस मिनट भी लग सकते हैं, लेकिन गैस का फ्लेम लो ही रखें। जैसे ही आपका जो गुड़ है वो मेल्ट इस तरह से हो गया, देख सकते हैं गुड़ अच्छे से मेल्ट हो गया है, तो समझ जाएं कि आपका जो chyawanprash है वो अच्छे से बन चुका है। अब लास्ट में बारी आती है हमें इसमें मसाला ऐड करने के लिए। तो चलिए अब हम इसमें chyawanprash में मसाला ऐड कर लेते हैं। इन मसालों को आप chyawanprash में एक बार में सारा मसाला न डालें, थोड़ा-थोड़ा मसाला इन आंवले के पेस्ट में डालें और इसे आप मिक्स करते जाएं। अगर एक बार में सारा मसाला डाल देंगे तो chyawanprash में जाके इन मसालों की गुठलियाँ बन जाएगी, तो इसीलिए आप थोड़ा सा मसाला डालें, उसको पहले मिक्स कर लें। आंवला का पेस्ट में मसाले अच्छे से मिक्स हो चुके हैं, तो फिर से बचे हुए मसाले इसमें डालेंगे और फिर से इसे हम मिक्स करते जाएंगे। आंवले के पेस्ट में मसाला मिक्स करते टाइम गैस का फ्लेम लो ही रखें और इसे कंटिन्यू चलाते हुए मिक्स कर लें। देख सकते हैं आंवले के पेस्ट में सारे मसाले मिक्स हो चुके हैं और हमारा chyawanprash बनके तैयार हो चुका है। तो हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इस chyawanprash को हम ठंडा होने के लिए साइड में रख लेंगे। जैसे ही chyawanprash अच्छे से ठंडा हो जाएगा तो इसे हम जार में भर लेंगे। पहले हम इस chyawanprash को ठंडा होने देते हैं। देख सकते हैं हमारा जो chyawanprash है वो अच्छे से ठंडा हो चुका है। जिस टाइम हमने इसे गैस से उतारा था बहुत ही पतला था, अब देख सकते हैं कितना थिक हमारा chyawanprash हो गया। लग रहा है ना बिल्कुल मार्केट वाली chyawanprash जैसी। इस chyawanprash को दूध के साथ आप डेली एक चम्मच लें, देखें कितने फ़ायदेमंद है। तो चलिए यहाँ पर हम इसे जार में भर लेते हैं। तो इसे आप प्लास्टिक या कांच के जार में ही भरें, स्टील के जार में ना भरें, नहीं तो आपका जो chyawanprash और आपका जार दोनों ख़राब हो जाएगा। आप एक बार में इस chyawanprash को परफेक्ट बनाना चाहते हैं और आपकी chyawanprash की सेल्फ लाइफ ज़्यादा हो, इसके लिए बस दो बात का आपको ध्यान रखना है। पहले तो आप आंवले की जो भुनाई है वो अच्छे से करनी है जब तक कि आंवला का पेस्ट अच्छे से सूख ना जाए। और दूसरी बात, इस बात का ध्यान रखना है कि जब भी आंवले के पेस्ट में आप गुड़ डालें, गुड़ को मेल्ट होते ही आपको गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है। अगर ज़्यादा देर आप गुड़ के साथ chyawanprash को पकाएंगे तो वो बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाएगा, बहुत ज़्यादा स्टिकी स्टिकी हो जाएगा। तो इन दो बातों को ध्यान रखकर एक बार में आप परफेक्ट chyawanprash बना पाएंगे। अगर मेरी ये chyawanprash की रेसिपी आपको पसंद आई तो लाइक कर दें, मेरे चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर दें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें। मेरी बताई हुई रेसिपी से घर पर chyawanprash ज़रूर बनाएं और आपकी chyawanprash कैसी बनी हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं।